नादमनी प्राने समय की बात है कि एक गाउं में एक सपेरा रहता था उसका नाम था अच्छू उसके पास एक नागन थी जिसे वो अपने बीन पर नचाता था और गली गली जाकर पैसे कमाया करता था एक दिन सपेरा बोला नाच नागन नाच मैं और नहीं नाच सकती हूँ, मैं ठक गई हूँ अभी मेरे आगे जबान चलाती है, अभी डबे में बंद करता हूँ अच्छू नागन को डबे में बंद कर देता है और पैसे गिनने लगता है दस, बीस, पचास, सतर, बस इतने से पैसे रोध थोड़े थोड़े पैसे कब तक कमाता रहूंगा, काश कुछ ऐसा हो जाए, मुझे कमाना ही ना पड़े तब ही वहाँ एक रहगीर आया अच्छू को नागन का परिशान करता हुआ देख कर बोला कुछ बिचारी बूड़ी नागन को परेशान कर रहे हो अगर तुम्हें सच में पैसे कमाने है तो तुम्हें नागमनी हासल करनी चाहिए गाओं के पीछे जो पहाड़ी है इसके उपर एक जादूई गुफ़ा है जो पत्थर से बंद है इस जादूई गुफ़ा में ही नागमनी है लेकिन वहाँ एक जहरील नागराज रहता है जो वहाँ नागमनी की रक्षा करता है अगर तुम वहाँ पहुँच गए तो नागमनी हासल कर सकते हो बात तो सही है अगर नागमनी मिल जाए तो रोज रोज खेल दिखाने के जंच जट से मैं अज़ाद हो जाऊंगा ऐसा कौन सा साफ है जिसे मैं नहीं पकर सकता अच्छो अपनी नागन को अज़ाद कर देता है जा अब मुझे तेरी कोई जरूरत नहीं है अब तो मैं नागमनी हासल करूंगा अच्छो एक खाली बोरा और बीन लेकर गफा के पास पहुंच जाता है अच्छो शाम तक नागराज के बाहर निकलने का इंतजार करता रहता है सुबह से शाम हो गई अभी तक नागराज बाहर नहीं निकला लगता है बीन की अवाज सुनकर ही नाग राज बाहर आएगा तो अच्छू जोर जोर से बीन बजाने लगता है थोड़ी देर में बड़े फन वाला नाज राग बाहर आता है और फन फलाते हुए नाचने लगता है नाग राज कहता है बीन बजाना बंद कर अब मैं नाचते नाचते ठग जा हूँ मुझे अंदर रखी नागमनी चाहिए बता ये गुफा का पतर कैसे अटेगा तबी बीन बजाना बंद करूँगा नागराज बोलता है नागमनी किसी को नहीं मिलेगी तो तू ऐसे नहीं बताएगा गुफे में अच्छू फिर बीन बजाता है और नागराज को पकड़ कर डबे में बंद कर देता है ऐसा करने से गफा का पत्थर खुद बखुद हाट जाता है अहाहा तो ये तरीका था अंदर जाने का अच्छू गफा के अंदर जाता है अंदर जाते ही उसे चमकिली चीज नजर आती है वो नागमनी थी नागमनी देख कर उसकी आंखों में चमक आ जाती है अरे वाह मैं अमीर हो गया मुझे नागमनी मिल गई वाह क्या बात है तब ही अच्छू नागमनी को उठाता है तो वहां बहुत सारे सांप आ जाते हैं अच्छू गबरा जाता है और सांपों को काबू करने के लिए बीन बजाता है लेकिन अचानक उसकी बीन खराब हो जाती है अरे बाप रे ये बीन कैसे खराब हो गई अब मैं क्या करूँ डरा हुआ सापेरा गफा के मुँ की तरफ भागता है लेकिन गफा का मुँ अचानक बंद हो जाता है और लालची सापेरा इस गफा में बंद हो जाता है तो दोस्तो हमें इस कहानी से ये शक्ता मिलती है कि लालच हमेशा मुसीबत में डाल देता है